नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
13 मई तक झारखंड में लॉकडाउन। झारखंड में कोरोना वायरस संक्रमण से बेकाबू हो रहे हालात के चलते अब की बार झारखंड में सात दिनों के लिए लॉकडाउन बढ़ाने की घोषणा की गई है। झारखंड में लॉकडाउन 13 मई तक प्रभावी रहेगा। मुख्यमंत्री hemant Soren ने बुधवार को उच्च अधिकारियों के साथ बैठक के बाद अहम फैसला किया। इससे पहले झारखंड में कई सारी कड़ाई और पाबंदियों के साथ पहले 22 से 29 अप्रैल और 29 अप्रैल से 6 मई की सुबह 6 बजे तक झारखंड में लॉकडाउन लागू किया गया है। बता दें, पहले के मुताबिक कुछ सख्ती के साथ स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह का दूसरा चरण गुरुवार की सुबह छः बजे समाप्त हो जाएगा। झारखंड लौट रहे प्रवासी श्रमिकों के लिए कोविड जांच और एक हफ्ते का आइसोलेशन जरूरी। झारखंड में कोविड 19 के तेजी से बढ़ते संक्रमण और देश के विभिन्न हिस्सों से प्रदेश में बड़ी संख्या में लौट रहे प्रवासी श्रमिकों को रैपिड एंटीजन टेस्ट और एक हफ्ते के लिए आइसोलेशन जरूरी कर दिया गया है। बता दें, झारखंड के मुख्य सचिव सुखदेव सिंह की ओर से बुधवार को जारी अधिसूचना में बताया गया है कि पूरे देश में लॉकडाउन की स्थिति के चलते प्रदेश में बड़ी संख्या में श्रमिक की वापसी हो रही है, जिससे ग्रामीण क्षेत्रों में कोविड संक्रमण के तेजी से फैलने का खतरा है। इसमें कहा गया है कि इसे देखते हुए राज्य सरकार ने प्रदेश आने वाले सभी प्रवासी श्रमिकों का कोरोना जांच करवाने का फैसला किया गया है। सरकार की आमदनी 50 प्रतिशत घटी, तब भी संपूर्ण लॉकडाउन जैसे हालात नहीं। रामेश्वर उरांव। झारखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष और राज्य के वित्त तथा खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा है कि कोरोना संक्रमण से उत्पन्न स्थिति के कारण राज्य में राजस्व संग्रह घटकर 50 प्रतिशत हो गया है, लेकिन पिछले साल जैसे हालात नहीं हैं। फिलहाल कृषि, खनन और निर्माण कार्य पर रोक नहीं है। इससे राजस्व संग्रहण पर पिछले वर्ष के पूर्ण लॉकडाउन की तरह व्यापक असर नहीं पड़ा है। उरांव ने स्वीकार किया कि चालू वित्तीय वर्ष में भी राजस्व संग्रहण का लक्ष्य प्रभावित हुआ है। ममता बनर्जी ने ली शपथ, सीएम ने दी शुभकामना। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren ने ममता बनर्जी के तीसरी बार पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लेने पर पूरी गर्मजोशी के साथ शुभकामनाएं दी है। सीएम हेमंत ने दोनों राज्यों के नागरिक के बेहतरी के लिए दोनों पड़ोसी प्रदेश के बीच मिलकर काम करने का भरोसा दिया है। बता दें, सीएम हेमंत ने ट्वीट पर अपने संदेश में लिखा, आज मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लेने के लिए दीदी ममता बनर्जी को हार्दिक बधाई। अगले कार्यकाल के लिए आपको बहुत शुभकामनाएं। बंगाल में भाजपा कार्यकर्ताओं पर हो रहे हमले के खिलाफ धरना विरोध कार्यक्रम। बंगाल में भाजपा कार्यकर्ताओं पर हो रहे हमले को लेकर पूरे झारखंड में बुधवार को विरोध दर्ज कराया गया। बता दें, प्रदेश महामंत्री प्रदीप वर्मा ने जानकारी देते हुए कहा कि केंद्रीय नेतृत्व के निर्देश पर भाजपा प्रदेश अध्यक्ष के नेतृत्व में पार्टी के सभी संगठनिक 27 जिलों के तीन सौ चौरानवे मंडलों में बंगाल में हो रही हिंसा लूटपाट के खिलाफ नौ हज़ार बासठ लोगों ने ऑनलाइन धरना के माध्यम से विरोध प्रकट किया है, जिसमें पार्टी के सांसद, विधायक, अन्य जनप्रतिनिधि सहित जिला और मंडल के कार्यकर्ता शामिल रहे। बंगाल में राष्ट्रपति शासन लगाने की मांग, ढुल्लू महतो। पश्चिम बंगाल में जारी हिंसा और भाजपा कार्यकर्ताओं के ऊपर टीएमसी कार्यकर्ता के बढ़ रहे अत्याचार के खिलाफ बुधवार को भाजपा विधायक ढुल्लू महतो ने अपने परिवार संग अपने निवास स्थान पर ही सोशल डिस्टेंस का पालन करते हुए एक दिवसीय सांकेतिक धरना देकर विरोध जताया। साथ ही इस धरना के माध्यम से प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति से पश्चिम बंगाल में अविलंब राष्ट्रपति शासन लागू करने की मांग की है। झारखंड में तेज होगी कोरोना की जांच। राज्य के निजी अस्पतालों में भी अब रैपिड एंटीजन टेस्ट किए जा सकेंगे। बता दें, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन झारखंड के अभियान निदेशक रविशंकर शुक्ला ने राज्य के सभी उपायुक्तों को इस बाबत निर्देश जारी किया है। बता दें, अभियान निदेशक ने कहा है कि आईसीएमआर एवं केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने निर्देश दिया है कि सभी सरकारी एवं निजी स्वास्थ्य संस्थानों में रैपिड एंटीजन टेस्ट की अनुमति दी जा सकती है। झारखंड के छह जिलों में शुरू होगा 18 प्लस के लोगों का टीकाकरण। झारखंड सरकार 18 से 44 वर्ष के लोगों का कोरोना टीकाकरण शीघ्र शुरू करने की तैयारी कर रही है। बता दें, भारत बायोटेक से एक लाख चौंतीस हज़ार डोज कोवैक्सीन मिलने के बाद इस दिशा में कार्रवाई तेज कर दी गई है। टीकाकरण शुरू करने का प्रस्ताव मुख्यमंत्री hemant Soren को भेजा गया है। हालांकि टीकाकरण कब से शुरू होगा इसका खुलासा नहीं हो पाया है। बता दें, स्वास्थ्य विभाग के सूत्रों के अनुसार पहले चरण में राज्य के छह जिलों में अठारह से चौवालीस वर्ष के नागरिकों का टीकाकरण शुरू होगा। ये वैसे जिला हैं जहां कोरोना का संक्रमण अधिकतम है। बता दें, इसमें रांची, पूर्वी सिंहभूम, धनबाद, बोकारो, हजारीबाग, कोडरमा शामिल है। निजी अस्पतालों को भी वेंटिलेटर उपलब्ध कराएगी सरकार। राज्य सरकार कोरोना मरीजों के इलाज के लिए निजी अस्पतालों को कई सुविधा भी देने का निर्णय लिया है। यदि किसी अस्पताल में ऑक्सीजन सिलेंडर, वेंटिलेटर या अन्य उपकरण की कमी होगी तो सरकार उसे मुहैया कराएगी। इसके तहत वैसे सभी निजी अस्पतालों को वेंटिलेटर उपलब्ध कराने का निर्णय लिया गया है जहां इसकी जरूरत है तथा वहां वर्तमान में यह उपलब्ध नहीं है। झारखंड में सत्तावन सौ सत्तर नए केस मिले हैं। झारखंड में एक सौ इकतालीस मरीज की मौत हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या तैंतीस सौ छियालीस है। वहीं झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या उनसठ हज़ार पाँच सौ इकतीस है। भारत में चार लाख बारह हज़ार तीन सौ तिहत्तर नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या दो लाख तीस हज़ार एक सौ इक्यावन है। वहीं भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या पैंतीस लाख बासठ हज़ार सात सौ पंद्रह है। भारत में तीन लाख तीस हज़ार पाँच सौ पच्चीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। वहीं झारखंड में भी अंठावन सौ चार मरीज स्वस्थ हुए हैं।
Jharkhand में सत्तावन सौ सत्तर नए मरीज मिले हैं, जो बोकारो से चार सौ सत्ताईस, चतरा एक सौ छत्तीस, देवघर एक सौ बानवे, धनबाद एक सौ अंठावन, दुमका पैंतालीस, पूर्वी सिंहभूम आठ सौ संतानवे, गढ़वा तिरपन, गिरिडीह दो सौ उनचालीस, गोड्डा चौहत्तर, गुमला एक सौ छिहत्तर, हजारीबाग छः सौ तिरानवे, जामताड़ा अठासी, खूंटी बयासी, कोडरमा एक सौ नवासी, लातेहार एक सौ इकसठ, लोहरदगा एक सौ छियासठ, पाकुड़ छः, पलामू दो सौ बीस, रामगढ़ दो सौ उनहत्तर, रांची नौ सौ अंठावन, साहिबगंज अड़तालीस, सरायकेला एक सौ पंद्रह, सिमडेगा एक सौ छः, पश्चिमी सिंहभूम से दो सौ बहत्तर मरीज मिले हैं। बता दें Jharkhand में एक सौ इकतालीस लोगों की जान गई है, जिसमें रांची से इकतालीस, पूर्वी सिंहभूम सत्ताईस, धनबाद दस, गिरिडीह व लोहरदगा से नौ नौ, देवघर सात, बोकारो सिमडेगा से पाँच पाँच, गढ़वा पश्चिमी सिंहभूम जामताड़ा से चार चार, चतरा पलामू और रामगढ़ से तीन तीन, लातेहार से दो, हजारीबाग खूंटी कोडरमा साहिबगंज और सरायकेला से एक एक मरीज की मौत हुई है। Jharkhand में स्वस्थ हुए अंठावन सौ चार मरीज इस प्रकार हैं। बोकारो दो सौ उनहत्तर, चतरा एक सौ बासठ, देवघर एक सौ छियालीस, धनबाद दो सौ आठ, दुमका आठ, पूर्वी सिंहभूम आठ सौ तिरसठ, गढ़वा छत्तीस, गिरिडीह एक सौ अठारह, गोड्डा दो सौ अंठावन, गुमला एक सौ इकसठ, हजारीबाग तीन सौ इकतीस, जामताड़ा दो सौ दो, खूंटी दो सौ अट्ठाईस, कोडरमा एक सौ नब्बे, लातेहार दस, लोहरदगा एक सौ छियासठ, पाकुड़ चार, पलामू दो सौ पचहत्तर, रामगढ़ चार सौ इकतालीस, रांची ग्यारह सौ उनहत्तर, साहिबगंज उनसठ, सरायकेला चौरानवे, सिमडेगा एक सौ चौबीस, पश्चिमी सिंहभूम से दो सौ बानवे मरीज स्वस्थ हुए हैं। सीएम हेमंत ने कोडरमा में 250 बेड के कोविड अस्पताल का किया उद्घाटन। मुख्यमंत्री hemant Soren ने बुधवार को कोडरमा जिले के बागीटांड में स्थित कोडरमा इंजीनियरिंग कॉलेज भवन में अस्थायी तौर पर बने 250 बेड के डेडिकेटेड कोविड हेल्थ सेंटर का ऑनलाइन उद्घाटन किया। साथ ही सदर हॉस्पिटल में भी 20 ऑक्सीजन पाइपलाइन युक्त बेड की शुरुआत की गई। सैंपल लेकर पाँच माह से नहीं हुई कोरोना की जांच। लातेहार लातेहार जिला के गारू रेफर अस्पताल में कोरोना जांच के नाम पर लापरवाही का मामला प्रकाश में आया है। बता दें स्वास्थ्य विभाग की लापरवाही से पाँच माह से ग्रामीणों से लिए गए सैंपल की अब तक कोरोना जांच नहीं हुई है। इससे प्रतीत होता है कि कोविड नाइन्टीन को प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी गंभीरता से नहीं ले रहे हैं। नतीजतन ग्रामीणों को कोरोना जांच की रिपोर्ट ही नहीं मिल पा रही है। Jharkhand में 45 साल से ऊपर के पत्रकारों को लगेगा टीका। मुख्यमंत्री। Jharkhand की हेमंत सरकार राज्य के पत्रकारों को प्राथमिकता के तौर पर कोरोना वैक्सीन अभियान से जुड़ने पर जोर दिया है। इस संबंध सीएम श्री सोरेन ने स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव को निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा कि कोरोना की इस लड़ाई में सभी मिलकर लड़ते हुए जीत हासिल करेंगे। उन्होंने कहा कि कोरोना फिर हारेगा और Jharkhand फिर जीतेगा।
तलाक मामले में फैमिली कोर्ट एक्ट सभी धर्मों पर होगा लागू, high court. Jharkhand high court ने तलाक से संबंधित एक मामले में महत्वपूर्ण फैसला सुनाते हुए कहा है कि फैमिली कोर्ट एक सेक्युलर कोर्ट है। फैमिली कोर्ट एक्ट का सेक्शन सबके लिए समान रूप से लागू होता है। यह एक्ट सेक्युलर कानून है जो कि हर धर्म के लोगों पर लागू होता है। इस कारण फैमिली कोर्ट धर्म, संप्रदाय, जाति और प्रचलित सामाजिक नियमों के आधार पर सुनवाई करने से इनकार नहीं कर सकता। Jharkhand lockdown में बुरे फंसे इकतीस हजार लोग। कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए राज्य में नियम तोड़ने वालों पर पुलिस की दबिश जारी है। बता दें, इसका अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि महज बारह दिनों के भीतर यानी 30 अप्रैल से 4 मई तक राज्य में सार्वजनिक स्थानों पर बिना मास्क पहने इकतीस हज़ार एक सौ इकतीस लोगों पर कार्रवाई हुई है। इसमें सिर्फ बोकारो जिला में सर्वाधिक बीस हज़ार बासठ लोग पकड़े गए हैं। इसी तरह विभिन्न जिलों में कोरोना गाइडलाइन का उल्लंघन मामले में कुल सैंतालीस प्राथमिकियां भी दर्ज की गई है। पांच नक्सलियों से एनआईए कर रही पूछताछ। पश्चिमी सिंहभूम जिले के टोकलो थाना क्षेत्र स्थित लांजी पहाड़ी पर 4 मार्च को माओवादियों के डायरेक्शनल के हमले में तीन जवानों की शहादत व एक जवान के जख्मी होने के मामले का अनुसंधान राष्ट्रीय जांच एजेंसी कर रही है। बता दें, एनआईए ने इस घटना में जिला पुलिस के हाथों गिरफ्तार पांच नक्सलियों को रिमांड पर लिया है, जिनसे पूछताछ कर रही है। लोहरदगा में मॉल समेत दुकानें सील। कोविड नाइन्टीन के बढ़ते संक्रमण को नियंत्रित करने के लिए स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह के फेज टू के तहत राज्य भर में आंशिक लॉकडाउन लागू है। बता दें, इस बीच जरूरी सेवाओं की दुकानों को खोलने की छूट दी गई है। इसमें दवा दुकान, किराना दुकान, सब्जी दुकान, पेट्रोल पंप आदि को कुछ शर्तों के साथ खोलने की छूट है, पर अन्य सभी तरह की सेवाएं पर प्रतिबंध लगाया गया है। इसके बावजूद लोहरदगा शहरी क्षेत्र के कुछ दुकानदार अपनी दुकानों को बाहर से ताला बंद कर अंदर से बिक्री कर रहे हैं। बुधवार को हुई जांच में 100 में से 16 लोग मिले संक्रमित। राज्य में बुधवार को कुल पैंतीस हज़ार चार सौ छियासी लोगों की कोरोना जांच हुई, जिसमें सत्तावन सौ सत्तर संक्रमित पाए गए। बता दें, इस तरह प्रत्येक 100 लोगों की जांच में 16 संक्रमित मिले हैं, जिसमें रांची में सबसे अधिक नौ सौ अंठावन नए मरीज मिले। हालांकि रांची में ग्यारह सौ उनहत्तर मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। रांची के बाद पूर्वी सिंहभूम में आठ सौ संतानवे नए संक्रमित मिले हैं। वैक्सीन पर अफवाह फैलाने वालों पर होगी कार्रवाई, रामगढ़ एसडीओ। रामगढ़ जिले में कोरोना काल के दौरान जिला प्रशासन की नजर सोशल मीडिया पर भी है। बता दें, बुधवार को एसडीओ कीर्ति श्री ने बताया कि कुछ लोगों के द्वारा कोरोना वैक्सीन को लेकर अफवाहें फैलाई जा रही है। जिला प्रशासन लगातार उन लोगों पर नजर रख रहा है। उन सभी लोगों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी।
महिला थाना प्रभारी दरोगा की मौत की सीबीआई जांच। रांची के सांसद संजय सेठ ने साहिबगंज में महिला थाना प्रभारी दरोगा रूपा तिर्की की संदेहास्पद मौत पर नाराजगी जताते हुए प्रशासनिक व्यवस्था पर भी कई सवाल उठाए हैं। सेठ ने कहा कि रूपा तिर्की रांची की बेटी थी, कई सपने लेकर वह यहां से साहिबगंज गई थी। उन्होंने कहा कि एक सामान्य परिवार से निकलकर दरोगा की नौकरी करना और वहां खुद को साबित करना, अपने काम के प्रति अपने सेवा भाव से सबका दिल जीतना, यह काम रूपा तिर्की ने बखूबी किया था। राज्य के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने बुधवार को आरका जैन विश्वविद्यालय के एनएसएस द्वारा blood and plasma donation war room का उद्घाटन किया। बता दें, यह blood and plasma donation war room NSS के कोऑर्डिनेटर पारसनाथ मिश्रा के नेतृत्व में कार्य करेगा। पलामू लौट रहे प्रवासी मजदूरों का कोविड जांच अनिवार्य। पलामू उपायुक्त शशि रंजन ने बुधवार को कहा कि कोरोना के बढ़ते संक्रमण के बीच अब सरकार ने निर्णय किया है कि पलामू में लौटने वाले प्रवासी मजदूरों को Covid test, rapid antigen test कराना अनिवार्य होगा। वहीं टेस्ट रिपोर्ट निगेटिव आने के उपरांत भी मजदूरों को सात दिनों के लिए क्वारंटीन में रहना होगा। बंगाल परिणाम आने के बाद सरकार समर्थित हिंसा व भाजपा कार्यकर्ताओं की हत्या के विरोध में बुधवार को भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष सह झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने धरना दिया। धरना देने के क्रम में उन्होंने कहा कि बंगाल में चुनाव के बाद हिंसा की घटनाएं उद्वेलित करती है। चुनाव लोकतंत्र का उत्सव होता है, लेकिन बंगाल में चुनाव के पहले हिंसा, आगजनी, तोड़फोड़, चुनाव के दौरान भी उन्हीं हिंसा घटनाओं का दोहराव और चुनाव के बाद भाजपा के कार्यकर्ताओं की हत्या हमारी लोकतंत्र व्यवस्था पर एक बड़ा सवाल खड़ा कर दिया है।
धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें सरकार द्वारा एक हफ्ता बढ़ाए गए मिनी लॉकडाउन के बारे में अपनी प्रतिक्रिया अवश्य दें। Thank you.